ही फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी दोस्त पूजा और आज मैं आप लोगों को लेकर के जा रही हूं राजा रामचंद्र जी की नगरी अयोध्या जी में। तो इस वक्त आप जो मेरे साथ में हैं ये है राम की पेड़ी। यहाँ से आप पूरी अयोध्या का व्यू देख सकते हैं। अयोध्या कैसी है एक झलक आपको यहाँ देखने को मिल जाती है। तो फ्रेंड्स, इस video में मैं आपको बताने वाली हूँ अगर आप अयोध्या जी जाते हैं तो आपको कहाँ स्टे करना चाहिए और कैसे दर्शन करने चाहिए, सारा टूर प्लान मैं आपको इसमें बताने वाली हूँ। तो video में बने रहिए हमारे साथ। video पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। तो फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ आना चाहते हैं, यहाँ पर रेलवे स्टेशन है जहाँ पर लगभग हर रूट की ट्रेन आती है। साथ में बस स्टैंड भी है, अगर आप बस आना चाहते हैं तो ईज़िली आ सकते हैं। एयरपोर्ट है लेकिन वो चालू नहीं है तो वो आपके किसी काम का नहीं है। बाकी आप अपने पर्सनल वाहन से भी आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आते ही सबसे पहले हम आ गए हनुमान गढ़ी। वो कहते हैं ना, जहाँ प्रभु राम हों और वहाँ हनुमान जी न हों, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, और जहाँ हनुमान जी हों वहाँ प्रभु श्री राम न हों, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। और ये तो प्रभु श्री राम की नगरी है, तो यहाँ हनुमान जी न हों, ऐसा कैसे हो सकता है। कहा जाता है कि प्रभु श्री राम के दर्शन बिना हनुमान जी की मर्ज़ी के नहीं होंगे। तो इसलिए सबसे पहले आपको अयोध्या जी में आकर के हनुमानगढ़ी के दर्शन करने होंगे और हनुमान जी के आगे आपको अपनी हाज़िरी लगानी होगी और प्रभु श्री राम के दर्शन पाने के लिए आपको हनुमान जी से इजाज़त लेनी होगी, तभी आपको दर्शन संभव है, अदरवाइज़ आपको प्रभु श्री राम के दर्शन नहीं मिलेंगे। यहाँ पर जाने के लिए आपको छिहत्तर सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ेंगी और यहाँ पर जो हनुमान जी की मूर्ति है वो मात्र छः इंच की है। बाल रूप में अपनी माँ अंजनी के साथ में यहाँ पर स्थापित हैं। इसी के साथ अब हम आगे बढ़ेंगे कनक भवन की तरफ। जैसा कि आपने नाम सुना कनक भवन, तो नाम से जाहिर हो रहा है ये माता सीता से रिलेटेड है। जी हाँ, ये जो भवन है ये माता सीता का भवन है और हम आ चुके हैं माँ सीता के भवन में। बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर भवन है। अगर आप यहाँ आते हैं अयोध्या जी में तो कनक भवन ज़रूर आइएगा। ऐसा कहा जाता है कि जब माता सीता का विवाह हुआ प्रभु श्री राम से, तो जब वो अपनी ससुराल में आई तो मुंह दिखाई जब उनकी हुई तो उनकी सास केकई ने मुंह दिखाई के तोहफे में उपहार स्वरूप इस भवन को माता सीता को दिया।
ये भवन केकई ने राजा दशरथ से कह करके स्पेशल विश्वकर्मा की देखरेख में अपने लिए बनवाया था। बाद में माता सीता को उपहार स्वरूप दे दिया। Ayodhya चौदह कोस में फैली हुई है, जिसमें ये सबसे बड़ा भवन है। माता सीता को ये भवन बहुत ज़्यादा पसंद आया और इसमें वो प्रभु श्री राम के साथ में रहने लगी और अपना निजी स्थान इससे बना लिया। ऐसी भी मान्यता है कि इस भवन में पुरुषों का आना वर्जित था। बहुत सारी विनती करने के बाद हनुमान जी को आंगन में स्थान मिल गया था। इस भवन में किसी अन्य देवता की मूर्ति आपको देखने को नहीं मिलेगी। इस भवन में जो मूर्ति है माता सीता प्रभु श्री राम की, वो उनके पुत्र कुश ने स्थापित करवाई थी। Ayodhya का जो निर्माण है वो कईयों बार किया गया, कईयों बार ये ख़त्म हो गई, जर्जर हालत में पहुंच चुकी, कईयों बार इसका निर्माण करवाया गया। अभी इस वक्त जो आप ये भवन देख रहे हैं, इस भवन का जो निर्माण है वो ओरछा के राजा सवाई महेंद्र प्रताप सिंह ने करवाया था। इस वक्त जो आप इसकी हालत देख रहे हैं, ये पूरी तरीके से निर्माण उन्होंने ही करवाया था, पूरी तरीके से जर्जर हो चुकी थी ये। कहा जाता है कि आज भी प्रभु श्री राम माता सीता के साथ में यहाँ पर विचरण करने आते हैं। और जब भगवान श्री कृष्ण अपनी तीर्थ यात्रा पर निकले थे, कई जगह तीर्थ स्थानों पर गए वो, उनमें एक Ayodhya जी भी थी जहाँ पर वो तीर्थ स्थान के लिए आए थे। और इस वक्त जो आप देख रहे हैं ये कनक भवन के बाहर का व्यू है जो अभी आप देख रहे हैं। और इसी के बाद हम आप पहुँचे हैं दशरथ भवन। जी हाँ, नाम से आप लोग समझ चुके होंगे, प्रभु श्री राम के पिताजी राजा दशरथ के भवन में हम आ पहुँचे हैं। यहाँ पर राजा दशरथ अपने नाते रिश्तेदारों के साथ में रहा करते थे, लेकिन अब इस भवन को एक मंदिर का रूप दे दिया गया है। यहाँ पर प्रभु श्री राम और माता सीता की मूर्ति आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर आइए, भवन को देखिए, माता सीता के और प्रभु श्री राम के दर्शन कीजिएगा। आइएगा ज़रूर, अच्छा लगेगा आपको यहाँ आकर के। दशरथ भवन सुबह आठ बजे से लेके दिन के बारह बजे तक खुला रहता है। उसके बाद शाम को चार बजे से लेके रात को दस बजे तक ओपन रहता है। उस टाइम का तो यहाँ कुछ भी नहीं बचा है, सब कुछ जर्जर हो चुका था, जिसका कई बार पुनर्निर्माण करवाया गया। और ये जो आप देख रहे हैं, इस वक्त हम आ चुके हैं जहाँ पर ram mandir बनने के लिए पत्थर जो हैं तैयार किए जा रहे हैं। यहाँ पर हर टाइम वर्क चलता रहता है, काम चलता रहता है कारीगरों के द्वारा। ये देखिए आप, पत्थरों पे कितनी खूबसूरत सी कलाकृति की गई है। ये देखिए, पत्थरों पर ही डिज़ाइन बनाई गई है। अगर आप अयोध्या जी आते हैं तो यहाँ भी ज़रूर आइएगा। आपको देखकर कि जो यहाँ पर इस तरीके से जो वर्क किया जा रहा है उसको देख कर के आपको काफ़ी अच्छा लगेगा किस तरीके से पत्थरों पर वर्क किया जा रहा है। ये जो पत्थर आप देख रहे हैं जिन पे ये कलाकारी की गई है, इन्हीं सारे पत्थरों का इस्तेमाल करके राम मंदिर का निर्माण किया जाएगा। और ये जो काम जहाँ चल रहा है इसको कार सेवकपुरम कहते हैं। हनुमानगढ़ी मंदिर से लगभग ये डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर है। अगर आप अयोध्या जी आते हैं तो इसको भी आप साथ में विजिट ज़रूर कर लीजिएगा। इसी के साथ साथ हमें यहाँ पर देखने को मिला कि राम मंदिर जो है वो कुछ इस तरीके से बन करके तैयार होगा। कह सकते हैं एक तरीके से राम मंदिर का नक्शा है कि किस तरीके से बनाना है, उसकी एक झलक आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये शीशे में रखा हुआ है और इसी तरीके से बन करके ये तैयार होगा। इसी के साथ फ्रेंड्स ये सब देखने के बाद हम वापस आ गए अपने आश्रम। अयोध्या जी में आपको होटल्स और आश्रम दोनों ही मिल जाएंगे। आश्रम भी काफ़ी खूबसूरत खूबसूरत आश्रम हैं जिसमें आप एसी वाला भी आश्रम ले सकते हैं। दोनों के चार्जेस लगभग सेम रहते हैं। होटल्स बहुत ज़्यादा हाई फाई आपको अयोध्या में नहीं देखने को मिलेंगे। तो हमने आश्रम में स्टे किया हुआ था। आप देख रहे हैं कितना खूबसूरत सा आश्रम है जिसका पे हमने नाइन हंड्रेड किया था एक रूम का, और एसी वाला रूम था, खाने के चार्जेस अलग से थे। तो फ्रेंड्स आपको जहाँ बेहतर लगे, अगर आप आश्रम में रुकना चाहते हैं तो आप आश्रम में रुक सकते हैं और अगर आप होटल में रुकना चाहते हैं तो आप होटल में रुक सकते हैं। थोड़ी देर आराम करने के बाद हम निकल रहे हैं सरयू नदी के लिए। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि अयोध्या जी जो हैं वो पूरी सरयू नदी के किनारे स्थापित हैं और सरयू नदी की काफ़ी मान्यता है। जब श्री राम का पूरा जो समय था पृथ्वी पर आने का वो समाप्त हो चुका था, उसके बाद भगवान श्री राम ने सरयू नदी में अपने आप को समर्पित कर दिया था। और ये जो आप देख रहे हैं ये तुलसी उद्यान है। अगर आप यहाँ विज़िट करना चाहें तो यहाँ भी विज़िट कर सकते हैं। ये एक पार्क है, यहाँ पे तुलसीदास की मूर्ति स्थापित है और उनकी याद में ये उद्यान बनाया गया है। तो फ्रेंड्स अभी हम आ चुके हैं सरयू नदी के किनारे। शाम के टाइम पर यहाँ पर बहुत अच्छी सी आरती होती है सरयू नदी की। नदी के किनारे आपको छोटी मोटी सी दुकानें लगी मिल जाएंगी और स्टॉल लगे मिल जाएंगे, जहाँ पर अगर आप पूजा के लिए कोई सामान खरीदना चाहें, नदी की आरती करना चाहें तो आप खरीद सकते हैं। शाम के टाइम यहाँ पर आने पर ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि भीड़ ज़्यादा होती है और आरती होती है, तो कुछ कुछ हरिद्वार वाली फीलिंग आपको यहाँ पर आएगी। इसी के साथ साथ यहाँ पर आपको बोटिंग अगर आप करना चाहते हैं तो बोटिंग भी आपको देखने को मिल जाती है और छोटे मोटे खाने पीने के ठेल भी यहाँ पर लगे होते हैं।
इसी के साथ अब हम निकल चुके हैं मैन मंदिर की तरफ, जिस जगह पर भव्य मंदिर का निर्माण होगा और अभी वहाँ पर मूर्ति रखी हुई है। तो अभी हम उसके दर्शन के लिए जा रहे हैं और हमें पैदल जाना पड़ेगा, थोड़ा सा दूर है और अंदर हम आपको नहीं दिखा पाएंगे। अंदर मोबाइल कैमरा कुछ भी ले जाना अलाउड नहीं है। तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं कि आपको कब आना चाहिए। सैटरडे संडे आप भगवान श्री राम के दर्शन नहीं कर सकते हैं, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा लॉकडाउन की वजह से। दूसरा, आप होटल या आश्रम कहीं भी स्टे कर सकते हैं। आठ सौ रुपये के अंदर आपको काफ़ी अच्छा सा रुकने के लिए साधन मिल जाएगा। इसके अलावा आप चार पाँच सौ रुपये अपने खाने का बजट लेकर के चलिएगा, तो आठ सौ, पाँच सौ, तेरह सौ हो गए। एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए आपका मान लीजिए ज़्यादा से ज़्यादा सौ से दो सौ रुपये खर्च होने वाले हैं, इससे ज़्यादा नहीं खर्च होने वाले हैं। पूरी Ayodhya आप विज़िट पंद्रह सौ से दो हज़ार के बीच में कर लेंगे आराम से। अगर बात करें कितने दिन आपको Ayodhya विज़िट करने के लिए लगेगा, एक दिन काफ़ी है Ayodhya में घूमने के लिए। आप बहुत अच्छे से Ayodhya विज़िट कर लेंगे एक दिन के। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आपको हमारा ये ब्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, video को शेयर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। अपना ख्याल रखिएगा, अपने परिवार का ख्याल रखिएगा। तो मेरे साथ एक बार प्यार से बोलिएगा, सियापति रामचंद्र भगवान की जय, बजरंग बली बाबा की जय।